हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम लोग जानेंगे मधुमक्खी पालन पर आसान hindinibandh, बहुत ही आसान शब्दों में। तो आओ शुरू करते हैं। मधुमक्खी पालन। मधुमक्खी पालन एक कृषि उद्योग है जो कि मधु, परागकण आदि की प्राप्ति के लिए किया जाता है। मधुमक्खियां फूलों के रस को शहद में बदल देती हैं और उन्हें छत्तों में जमा करती हैं। बाजार में शहद और इसके उत्पादों की मांग बढ़ने के कारण मधुमक्खी पालन अब एक लाभदायक और आकर्षक उद्योग के रूप में स्थापित हुआ है। जंगलों से मधु एकत्र करने की परंपरा अब धीरे-धीरे लुप्त हो रही है। मधुमक्खी पालन के उत्पाद के रूप में शहद और मोम आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। मधुमक्खी पालन से कई सारे लाभ होते हैं। मधुमक्खी पालन में कम समय, कम लागत और कम पूंजी निवेश की जरूरत पड़ती है। इससे आय व स्वरोजगार का सृजन होता है। मधुमक्खी पालन किसी एक व्यक्ति या समूह द्वारा भी किया जा सकता है। मधुमक्खी पालन का पर्यावरण पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। मधुमक्खियां कई फूल वाले पौधों के परागण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस तरह से सूर्यमुखी और विभिन्न फलों की उत्पादन मात्रा बढ़ाने में सहायक होती है। कम उपज वाले खेत में भी शहद और मधुमक्खी के मोम का उत्पादन किया जा सकता है। शहद हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। मधु का नियमित सेवन करने से तपेदिक, अस्थमा, कब्जियत, खून की कमी, रक्तचाप की बीमारी नहीं होती है। शहद एक स्वादिष्ट और पोषक खाद्य पदार्थ है। वैज्ञानिक तरीके से विधिवत मधुमक्खी पालन का काम 18वीं सदी के अंत में शुरू हुआ। इससे पहले जंगलों से पारंपरिक ढंग से ही शहद निकाला जाता था, जिसमें धुआं करके मधुमक्खियां भगाकर लोग मौन छत्तों को उसके स्थान से तोड़कर फिर उसे निचोड़कर शहद निकालते थे। जंगलों में हमारे देश में अभी भी ऐसे ही शहद निकाली जाती है। सबसे पहले मधुमक्खी पालन का प्रयास 1789 में स्विट्जरलैंड के फ्रांसिस ह्यूबर नामक व्यक्ति ने किया। मधुमक्खी पालन आज के समय में बड़े स्तर पर किया जाने वाला कारोबार बन गया है। तो आप इस तरह से मधुमक्खी पालन पर आसान hindinibandh लिख सकते हो। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल बटन जरूर दबाएं। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you so much for watching. Bye.